Hi friends, welcome to my channel. आज मैं आपसे बेसन का हलवा बनाने की आसान रेसिपी शेयर करूंगी। ये हलवा बहुत ही स्वादिष्ट बनता है और इसे घर पे बनाना बहुत ही आसान होता है। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम गैस ऑन करेंगे और गैस पर अपनी कढ़ाई गर्म होने के लिए रख देंगे। कढ़ाई हमारी गर्म हो गई है। अब मैंने यहाँ पे आधी कटोरी से ज़्यादा देसी घी लिया है। तो हम कढ़ाई में देसी घी डालेंगे और थोड़ा सा घी हम बचा लेंगे, इसको हम बाद में हलवे में डालेंगे। तो देसी घी हमारा मेल्ट हो गया है और मैंने यहाँ एक कटोरी बेसन लिया है। तो हम घी में अपना बेसन डाल देंगे और गैस का फ्लेम हम लो कर देंगे और लो फ्लेम पे हम हलवा बनाएंगे। फिर हम इसे चम्मच से बेसन को चलाएंगे, देसी घी में अच्छे से मिक्स करके भूनेंगे जब तक हमारा बेसन घी ना छोड़ दे तब तक हम चलाते चलाते भूनेंगे। ये हलवा हमें लो फ्लेम पे ही बनाना है, नहीं तो हमारा हलवा जल जाएगा भूनते टाइम। तो देसी घी छोड़ दिया है बेसन ने। अब इसमें हम स्वाद अनुसार चीनी डालेंगे। तो मैंने यहाँ आधी कटोरी चीनी ली है, आप चीनी अपने स्वाद अनुसार डालिए। अब चीनी डाल के भी हम बेसन को भूनेंगे। चीनी डालने से, भूनने से बे-, हमारा बेसन थोड़ा सा ब्राउन शेड में आ जाएगा। तो बेसन का कलर चेंज हो गया है। अब मैंने यहाँ एक कप दूध लिया है फुल क्रीम का। अब हम इस बेसन में डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करके बनाएंगे, चम्मच से अच्छे से चलाएंगे। आप चाहे तो पानी भी डाल सकते हैं। अब मैंने यहाँ कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, काजू, बादाम और चिरौंजी लिए हैं। अब वो भी हम इसमें डाल देंगे। आप अपने मनपसंद के ड्राई फ्रूट डालिए। और मैंने यहाँ इलायची पाउडर लिया है, ये भी मैं डाल दूँगी। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैंने यहाँ थोड़ा सा जो देसी घी बच गया था थोड़ा सा डाल देंगे, थोड़ा हम बचा लेंगे। तो हलवे में मैंने देसी घी डाल दिया है, इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो हलवा हमारा रेडी हो गया है। अब गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे। अब सर्व करके दिखाऊंगी मैं आपको हलवा। तो फ्रेंड्स, मैंने प्लेट में हलवा डाल लिया है। अब इसके ऊपर से हम थोड़ा सा देसी घी और डालेंगे। देसी घी डालने से हलवा का स्वाद बहुत ही टेस्ट आता है और इसमें हम कुछ ड्राई फ्रूट भी डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, मेरा बेसन का हलवा रेडी हो गया है। फ्रेंड्स, आप भी इसी तरीके से हलवा ट्राई करें, एंजॉय करें। फ्रेंड्स, अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मेरा वीडियो देखने के लिए thank you. मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।